नमस्कार, I am Veda the Science of Life चैनल पर वेद्धी गुपाल नारण शर्मा की उर्से आप सभी का एकपार पुना स्वागत गत वीडियो में हमने चर्चा की थी मुद्राओं के विश्य में, आज उसी विश्य को आगे बढ़ाते हैं हमारे हाथों के अंदर जो अंगलियां और अंगूटे हैं इनमें पंच महाभूतों की इस्तिति किस प्रकार है इस विश्य पर चर्चा करते हैं अनामी का अंगूली यानि की रिंग फिंगर इसमें यह है पृत्वी, कनिश्टी का अंगूली जल, अंगूष्ठ, अंगूठा, अगनी या तेज और इंडेक्स फिंगर तरजिनी अंगुली यह है वायू और आकाश का प्रतिन हिद्धू करती है हमारी मध्यमा यानि के मिडल फिंगर यदि आप चाहते हैं कि आपकी इस्मर्ण शक्ति बहुत अच्छी बने कठिन विशे को भी आप इजीली ग्रेस्प कर लें और लंबे समय तक वेह आपकी इस्मृति में बना रहें आप विभिन प्रकार के मानसे विकारों से भी यदि बचे रहना चाहते हैं यदि आप चाहते हैं अनमनापन से मुक्ति यदि आप चाहते हैं अवसाद यानि के डेप्रेशन से मुक्ति यदि आप चाहते हैं क्रोध आदी से बचने के लिए और शांत मानसिक्ता वाली इस् पुष्ट के टिप को आपस में मिलाइए, शेश तीन अंगुलियां सीधी लेकिन बहुत तनी हुई नहीं, बहुत ज़्यादा बेंड खाई हुई नहीं, बिर्कुल रिलैक्स वाली पोजिशन में यह है ग्यान मुद्रा, इसका अभ्या समय करना चाहिए और इसमन शक्ती को अच्छा बना करके रखने के लिए दूसरी जो बहुत अच्छी मुद्रा है वह है पुस्तक मुद्रा, अपनी मुठी को भीच लीजिये और अंगुठे को अपनी तरजनी अंगुली पर इस प्रकार लगा लीजिये, मुडी हुई तरजनी अंगुली पर लगा लीजिये, यह है आपकी पुस्तक मुद्रा, यानि की मुठी भीचिये और अंगुठे को मुड़ी हुई तरजनी पर रख लीजिये, यह है पुस्तक मुद्रा है. तो आज हमने चर्चा की दो मुद्राओं की पहली ग्यान मुद्रा तरजनी और अंगुष्ट के टिक को मिला गिये तीर अंगुलियां सीधी बहुत जादा तनी हुई या बेंड वाली नहीं दूसरी पुस्तक मुद्रा इस प्रकार से आपका दिन शुब्वे मंगल में हो खल फिर एक मुद्रा गाल के साथ